विचार है और क्या आगे करना चाहिए चाम भक्त मंडल और 35 बाराइट चमबर अब कॉमर्स की तरफ से आज 9 दिन वरेनी गाउं में पकावा भोजन और सेनी टाइजर, बिस्केट और मास्क माटा जा रहा है बहुत अवसाएं लोग हैं उनको खाना दिया जा रहा है इसके लिए चमबर अब कॉमर्स की अधिक्स को धन्यवाद देना चाहता हूँ उनके सभी मेंबर को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ जो बढ़ चल के भाग ले रहे हैं और अपना सवयोग दे रहे हैं तो यह देख रहे हैं यहां पर क्या कैसा लग रहा है इसके पहले क्या कभी गाउं आए थे यह तो लग रहा है चोटे-चोटे जब बच्चों को जब आप श्कूर देते हैं और चैनी टाइजर देते हैं तो देख सकते हैं आप हमको लग रहा है कि जैसा देख रहा है कि लोगों के साथ हमारे शेंबर आपको मर्स के साथ आए हुए हैं कैसा महसूस कर रहे हैं सब्सक्राइब काफी दिक्कर भोजन की जरुवत है पहुंचा रहे हैं जहां तो देख रहा हैं अभी लगातार हम सुन रहा है कि आज गाउं में जो सरकार नहीं पहुंच पा रही है वहां सेम्वर आफको मर्स पहुंचने के काम कर रहा जो भीवसाइब वहाँ से चल कर आते हैं और देख सकते हैं डिस्टेंस बनाकर सभी अपने अपने जगापर करें लोगों को बाट रहें देख सकते हैं इदर साथ काफी संक्या में लोग हैं सोशल डिस्टेंस के पालन करते हुए क्या नाम है स्रेश्ट खेतान अभी तो आप पढ़ाई लिखाई में बहुत अभी जैसा कि लॉक्डाउन के कान घर आ हैं और आज आपको आने का मुखा मिला साथ तो कैसा महसूस कर रहे हैं अच्छा मैसूस कर रहे हैं कि हर गरीब को खाना मिल पा रहा है जो नहीं खा पा रहे थे जिने नहीं मिल पा रहा था सब लोग को मिल रहा है तो सब मिल के बढ़न है किसी को कोई चीज की कमी नहीं हो रही है आज हमारे लॉक्डाउन का बहुत दिन हो गया लिए लिए और जो सेवां में ततपर है विक्की जी सुने कि आप अपना घारी जो सेवां में लगा दिये है कैसा महसूद करते हैं और गाउन जाने कवी मुकार मिलता होगा ने तो चलिए अब ये गाड़ी यहां से फिर दूसरे गाउं की ओर चलेगी धन्यवाद मैं मुके सजाद स्काउट के जीला प्रसिक्षक